अनिल कुमार। इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो आपकी रहेगी unit ten higher education system, जिसका नाम है हायर एजुकेशन सिस्टम। ये आपके यूजीसी जो नेट जेआरएफ है उसका पेपर फर्स्ट है, उसकी टेन यूनिट का हम इसमें डिस्कस करेंगे, जिसका टॉपिक हमारा रहेगा इंट्रोडक्शन टू हायर एजुकेशन। जब हायर एजुकेशन क्या है, क्या मीनिंग है, किस तरह से, अगर गवर्नमेंट के हिसाब से हम चले, ministry of human development, human resource development M H R D का जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो किसे हायर एजुकेशन मानता है, पहले हम वो देख लेते हैं, उसके बाद हम सारी चीज़ें एक एक करके देखेंगे। तो एम एच आर डी है, ministry of human resource development, वो क्या कहती है, वो एक पॉइंट ये बोलती है कि कोई एजुकेशन है जिसने अगर उसने after completing twelve year education, आपने प्लस टू कर ली, उसके बाद अगर आप कोई नाइन मंथ या इससे ज़्यादा का कोई कोर्स करते हो तो वो आपकी हायर एजुकेशन में आएगा। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट ये कहता है कि अगर आपने टेंथ तक की एजुकेशन कर ली, टेंथ तक की स्कूलिंग कर ली, उसके बाद अगर आप कोई तीन साल का कोर्स करते हो, टेंथ के बाद डायरेक्ट थ्री ईयर का कोई कोर्स करते हो, तो भी वो आपकी हायर एजुकेशन मानी जाएगी। ये तो है बेसिक मीनिंग, ये आपकी को मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी बोलता है। तो अब हम हमने ये देखा, तो यहाँ पे एक दो क्वेश्चन और बन जाता है इंपॉर्टेंट। पहले हाई हायर एजुकेशन आप तभी बता पाओगे, हायर एजुकेशन में से किस क्वेश्चन क्या आएगा कि हायर एजुकेशन होती क्या है। जितनी भी अंडर ग्रेजुएट होता है, पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, पीएचडी, एमफिल, ये सारी आपकी हायर ग्रेजुएशन में एजुकेशन में आएंगी। तो प्राइमरी एजुकेशन में क्या आएगा, सेकेंडरी एजुकेशन में क्या आएगा, तो हम एक वो भी देख लेंगे, कोई वो नहीं है। तो इसके बाद हमारे पास जो इस डिपार्टमेंट का हेड क्या है ये पता होना चाहिए, प्लस एचआरडी का मिनिस्टर है वो कौन है वो पता होना चाहिए, ये चीज़ हमारी हो गई। और इसके बाद आपको ये दोनों मीनिंग ज़रूर पता होने चाहिए, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है, ये आपकी गवर्नमेंट बोलती है, ministry of human resource development बोलता है कि एजुकेशन, हायर एजुकेशन क्या है, आपका टॉपिक ही हायर एजुकेशन सिस्टम है। तो आप हायर एजुकेशन क्या है, हायर एजुकेशन अगर आपने ट्वेल्थ तक की एजुकेशन कर ली, उसके ट्वेल्थ तक की स्कूलिंग कर ली, उसके बाद नाइन मंथ का कोई कोर्स करते हो, उससे ज़्यादा का कोई कोर्स करते हो तो हायर एजुकेशन है। अगर आपने टेंथ तक की स्कूलिंग कर ली, उसके बाद थ्री ईयर का कोई किसी कोर्स में आप एडमिशन लेते हो तो आपकी हायर एजुकेशन है। आगे हम और डेप्थ में इसको देखेंगे।
अब हमारे पास आता है component of Indian higher education. जो इंडियन हायर एजुकेशन है उसके कंपोनेंट क्या क्या है। तो सबसे पहले अगर आपने कोई अंडर अंडर ग्रेजुएट कोर्स किया है, यूजी किया है, कोई बैचलर डिग्री की है, तो वो आपका हायर एजुकेशन में आएगा। ठीक है जी। जैसे आपने कोई बीए कर लिया, बीकॉम कर लिया, बीएससी कर लिया, एमबीबीएस कर लिया, या फिर बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर लिया, या फिर बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कर लिया, ये सारे, या फिर आपने फाइन आर्ट, फैशन डिजाइनिंग इस तरह का कोई कोर्स कर लिया, थ्री ईयर का अंडर ग्रेजुएट कोर्स, ये सारे आपके हायर एजुकेशन में आएंगे। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट कर लिया आपने कोई। पोस्ट ग्रेजुएट क्या है, जब आप ग्रेजुएशन कर लेते हो, अंडर ग्रेजुएशन कर लेते हो, उसके बाद दो ईयर की कोई मास्टर डिग्री करते हो, दो टू ईयर का कोई कोर्स करते हो, वो है आपकी पीजी। फिर डॉक्टरल स्टडीज़ आती है। तो डॉक्टरल स्टडीज़ में क्या आता है, अगर आप एम फिल पी एच डी करते हो तो वो आपकी डॉक्टरल स्टडीज़ में आएंगी। ठीक है जी। फिर उसके बाद आता है सर्टिफिकेट एंड डिप्लोमा कोर्सेज। कोई आप सर्टिफिकेट करते हो, कोई डिप्लोमा करते हो, जैसे कंप्यूटर का सर्टिफिकेट ले लिया एक साल का, ओ लेवल का, ट्रिपल सी का, और कोई डिप्लोमा कर लिया इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक में ये, या फिर और किसी फैशन डिज़ाइनिंग में, इंटीरियर डिज़ाइनिंग में, मेकअप वगैरह में, तो वो सारे आपका आएंगे हायर एजुकेशन में। उसके बाद एक पॉइंट आप ये भी ले सकते हैं इसमें, ये डॉक्टरल स्टडीज़ के बाद पोस्ट डॉक्टरल स्टडीज़ भी होती हैं, जो पोस्ट डॉक्टरल स्टडीज़ भी आपकी अलग से रहेंगी, वो सारी हायर एजुकेशन में आएंगी। ये देख लिया हमने हायर एजुकेशन के कंपोनेंट इंडिया में। एक बार थोड़ा सा और एक मैं चार्ट के थ्रू आपको डिटेल में और समझा देता हूँ ताकि आपको और क्लियरिटी आ जाए कि एक्चुअली में हायर एजुकेशन या एजुकेशन सिस्टम इंडिया में है क्या। चलो देखते हैं एक बार। अब आता है हमारे पास एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया। अब जो एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया है वो आपका तीन पार्ट में डिवाइड है। तीन पार्ट में डिवाइड है, वो कौन से तीन पार्ट हैं? पहला तो आपका रहेगा एलिमेंट्री एजुकेशन, दूसरा जो आपका रहेगा वो रहेगा सेकेंडरी एजुकेशन, थर्ड जो इसका पार्ट रहेगा वो रहेगा टर्सरी एजुकेशन, जिसे आप हायर एजुकेशन भी बोल सकते हो। जो एलिमेंट्री जो एजुकेशन है वो दो पार्ट में डिवाइड है फर्दर, एक प्राइमरी, दूसरा अपर प्राइमरी। प्राइमरी जो एजुकेशन है आपकी, जो फर्स्ट क्लास से लेके नर्सरी से लेके, वो प्री नर्सरी, प्री प्राइमरी बोलते हैं, नर्सरी से जो फर्स्ट क्लास से लेके जो फिफ्थ क्लास तक होती है वो प्राइमरी एजुकेशन रहती है। और जो नर्सरी से लेके फर्स्ट क्लास तक रहती है, जो एल के जी यू के जी इस टाइप की जो रहती है, उसको आप बोलते हो प्री प्राइमरी, जिसमें किंडरलैंड स्कूल आते हैं, किंडर गार्डन स्कूल्स आते हैं, वो आपकी रहती है प्री प्राइमरी।
और गवर्नमेंट प्री प्राइमरी स्कूल कौन से चलाती है? जो आंगनवाड़ी वगैरह रहते हैं वो प्री प्राइमरी स्कूल भी बोलते हैं उनको। फिर आता है अपर प्राइमरी, जो सिक्स क्लास से लेके एट क्लास तक की जो एजुकेशन है वो है अपर प्राइमरी। फिर दूसरा जो रहता है सेकेंडरी। सेकेंडरी आपकी जो एट नाइन्थ क्लास की जो एजुकेशन है वो सेकेंडरी एजुकेशन रहती है। Nine sorry nine tenth class की जो एजुकेशन रहती है वो सेकेंडरी एजुकेशन रहती है। और जो सीनियर सेकेंडरी जो एजुकेशन है वो आपकी रहती है इलेवन ट्वेल्थ की जो एजुकेशन रहती है वो सेकेंडरी एजुकेशन रहती है। उसके बाद आपके पास जो टर्सरी जो एजुकेशन है वो दो तरह से है। एक आपकी हायर एजुकेशन रहेगी, दूसरा आपका वोकेशनल एजुकेशन रहेगी। जो आपकी वोकेशनल एजुकेशन है वो दो तरह से है। एक में आपकी जो ट्रेडिशनल जो रहती है वो जो पहले ट्रेडिशनल वोकेशनल कोर्सेज चले आ रहे हैं, जैसे आईटीआई बोलते हैं जिनको, पॉलिटेक्निक बोलते हैं, वोकेशनल स्कूल बोलते हैं, आईटी कंप्यूटर से रिलेटेड जिनमें कोर्स होते हैं वो आपके ट्रेडिशनल। आज के टाइम पे जो वोकेशनल कोर्सेज जो लेटेस्ट चल रहे हैं वो कौन से हैं? टूरिज्म के कोर्स करा रहे हैं, जो एविएशन के जो कोर्स करा रहे हैं, रिटेल के जो कोर्स करा रहे हैं, जो फैशन डिजाइनिंग वगैरह के कोर्सेज वगैरह करा रहे हैं, जो लेटेस्ट हैं, होम डेकोरेशन वगैरह के, इंटीरियर डिजाइनर वगैरह के जो कोर्सेज करा रहे हैं, वो जो लेटेस्ट मेकअप वगैरह के और इन चीज़ों के जो कोर्सेज हैं वो आपके लेटेस्ट वोकेशनल में आएंगे। अब आपने देखा एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया तीन तरह से है, एलिमेंट्री, सेकेंडरी और टर्सरी। और जो टर्सरी है या हायर एजुकेशन है वो उसके दो पार्ट है, एक है आपका वोकेशनल और दूसरा है हायर एजुकेशन। वोकेशनल के दो पार्ट हैं, एक है ट्रेडिशनल, दूसरा है लेटेस्ट या अप टू डेट मॉडर्न, जो भी आप उसको बोलना चाहो। फिर इनमें इनको फर्दर डिवाइड है। जो जनरल हाई कोर्स है वो जो हायर एजुकेशन है टर्सरी की, वो आपकी दो पार्ट में डिवाइड है, एक जर्नल और दूसरा प्रोफेशनल। ये आपकी दो पार्ट में डिवाइड है, एक आपकी जर्नल रहेगी, दूसरा आपकी प्रोफेशनल रहेगी। जो जर्नल है आपकी, जो जो जर्नल आपकी हायर एजुकेशन है वो फर्दर आपकी तीन पार्ट में डिवाइड है। एक आपकी आर्ट, दूसरा आपका कॉमर्स और तीसरा आपका साइंस। जनरल तो हम ऐसे ही डिवाइड करते हैं इनको। अगर हम प्रोफेशनल तरीके से इनको देखें तो ये तीन तरीके से डिवाइड होगी ये भी। इंजीनियरिंग, जिसमें बी टेक बी इस तरह के कोर्सेज होते हैं, इंजीनियरिंग करके, ठीक है जी। फिर दूसरा जो रहेगा वो मेडिसिन, तीसरा जो रहेगा इसमें आर्किटेक्चर। जो आर्किटेक्चर से रिलेटेड जो कोर्सेज रहते हैं इसमें, वो इसमें आएंगे तीसरे में, आर्किटेक्चर। तो अब हमने ये चीज़ें कुछ बेसिक बेसिक देखी। एक बार मैं आपको दोबारा रिवाइज करा देता हूँ। अगर क्वेश्चन बनेगा तो ये हायर एजुकेशन का मीनिंग और ये बेसिक क्वेश्चन इनमें से ज़रूर बनेगा, एक क्वेश्चन तो इनमें से ज़रूर बनेगा। एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया तीन तरह से है, एलिमेंट्री, सेकेंडरी और टर्सरी। एलिमेंट्री दो तरह से है, प्राइमरी, अपर प्राइमरी। प्राइमरी में एक फर्स्ट क्लास से आपका फिफ्थ क्लास, अपर प्राइमरी में सिक्स्थ से एट्थ। सेकेंडरी आपकी दो तरह से है, सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी। सेकेंडरी में आपका नाइन टेंथ, सीनियर सेकेंडरी में इलेवन ट्वेल्थ। टर्सरी आपका दो तरह से है, वोकेशनल, वोकेशनल और उसके अलावा हायर एजुकेशन। वोकेशनल भी दो तरह से है, ट्रेडिशनल और लेटेस्ट। ट्रेडिशनल में वो ITI, vocational courses, polytechnic, IT के डिप्लोमे, कंप्यूटर का डिप्लोमा वो आता है। लेटेस्ट में tourism, aviation, retail, fashion designing ये आते हैं। हायर एजुकेशन भी आपका दो तरह से डिवाइड होगा, general higher education, professional higher education. General higher education आपका तीन पार्ट में डिवाइड होगा, आर्ट, कॉमर्स, साइंस। और प्रोफेशनल हायर एजुकेशन आपका तीन पार्ट में डिवाइड होगा, इंजीनियरिंग, मेडिसिन और आर्किटेक्चर। इसमें हमने कुछ चीज़ें ये देख लिया, एजुकेशन सिस्टम किस तरह से रहता है इंडिया में, तो इनमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा। दूसरा एक मैं आपको यहाँ पे चीज़ और बताना चाहूँगा, इसके बाद हम education system in India, ancient India में देखेंगे, तो वो उसमें भी हम ये सारी चीज़ें देखेंगे। लेकिन अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे पूछ सकते हो इसमें से, या फिर और कोई क्वेरी है इससे रिलेटेड, तो एग्ज़ाम से रिलेटेड आप मुझे पूछ सकते हो। और इस वीडियो में थोड़ा सा और देख लेते हैं। ये लीजिए जी, <clears throat> कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए अगर आप एजुकेशन, हायर एजुकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो कुछ एजुकेशन ये चीज़ें आपको बेसिक पता होनी चाहिए। ये क्वेश्चन ज़रूर आ सकता है इस एग्ज़ाम में नहीं, दुनिया का कोई भी, इंडिया का कोई भी एग्ज़ाम दोगे सब एग्ज़ाम में ये वाला क्वेश्चन आ सकता है। E P S, U P S C, S S C, banking, railway सब में आ सकता है।
एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन, हाँ, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट क्या होता है? जब कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट किया जाता है उसी, उस अमेंडमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बोलते हैं। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट होता है वो कैसे होता है? सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करने के लिए बिल आता है। बिल दो तरह के होते हैं, एक सिंपल बिल होता है और एक बिल जो आपका सिंपल मेजोरिटी से पास होता है, एक उसके लिए स्पेशल मेजोरिटी की रिक्वायर होती है, होती है। सिंपल मेजोरिटी के लिए 50% से ज़्यादा अगर आप उसको वोट मिलते हैं तो वो पास हो जाएगा, और स्पेशल मेजोरिटी के लिए आपको 3/4 मेजोरिटी चाहिए। ठीक है जी। तो ये जो अमेंडमेंट है ये 2002 में आया था। इसमें बोला गया जो जिन बच्चों की, इसमें तीन चीज़ें ऐड की गई, एक ये, एक ये और एक ये। पहला आपको फंडामेंटल राइट दे दिया गया। फंडामेंटल राइट, कुछ आपके फंडामेंटल राइट होते हैं, कुछ डायरेक्टिव प्रिंसिपल होते हैं और कुछ, एक कुछ फंडामेंटल ड्यूटीज़ होती हैं। तो तीनों जगह इसको ऐड कर दिया गया। फंडामेंटल राइट में आपको एक राइट टू एजुकेशन में ऐड किया गया twenty one A. Right to education, ये क्वेश्चन यूपीएससी में भी आया हुआ है। तो राइट इसमें ऐड किया गया, तो इसमें बोला गया कि 6 ईयर से 14 ईयर के जो बच्चे हैं उनको राइट टू एजुकेशन है, उनको फ्री एजुकेशन मिलनी चाहिए, मुझे उनका फंडामेंटल राइट है। फिर आर्टिकल 45 जिसमें डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट आता है, तो उसमें स्टेट को डायरेक्ट किया गया। Directive principle noble, noble principle भी होते हैं, नोबल राइट्स भी होते हैं, उसमें स्टेट को डायरेक्ट किया गया कि वो प्रोवाइड करेंगे फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जिन बच्चों की एज 6 से 14 ईयर के बीच में है उनको। तो स्टेट अब सब बच्चों को फ्री में एजुकेशन बुक्स वगैरह दे रहे हैं, वो इसके अंडर ही दे रहे हैं। ये आपको अमेंडमेंट किया गया था 2002 में, एट्टी सिक्स अमेंडमेंट था। ठीक है जी। उसके बाद पहले हमारी इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी जी ने फोर्टी टू, फोर्टी जो सेकंड अमेंडमेंट था उसमें आपकी, अ, ड्यूटीज ऐड की गई थी रशिया से लेके कि एक स्टेट में कोई नागरिक रहता है उसकी कुछ ड्यूटीज भी हैं, जैसे फंड, अ, जो शहीद हुए हैं देश के लिए उनकी रिस्पेक्ट करें, एंड जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे उनकी डिसरिगार्ड ना करें, राष्ट्रीय गान और ये इन चीज़ों की आ, आप ओबे करोगे, उनको मानोगे, उनकी रिस्पेक्ट करोगे। तो वो आपकी जो ड्यूटीज़ थी वो उस टाइम तक 10 थी। 2002 में एक ड्यूटी उसमें ऐड कर दी गई। देखो आपकी 51 ए में ड्यूटीज ऐड है, 51 10 तक थी, तो 11 इसमें स्मॉल के एक ड्यूटी और ऐड की गई जिसका नाम है फंडामेंटल ड्यूटी। मतलब 51 ए में आपकी फंडामेंटल ड्यूटी आती आएंगी, और जो के में जो आपकी फंडामेंटल जो ड्यूटी है के में यानी 11 में 10 ड्यूटी आपके पहले थी, इलेवेंथ जो ड्यूटी ऐड की गई वो है कि ये ड्यूटी है एवरी सिटीजन की, एवरी पेरेंट्स की, एवरी स्टेट की, वो बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड कराए जिनकी एज 6 से 14 के बीच में है। अगर वो उसमें फेल होता है तो गवर्नमेंट की तरफ से उनको पनिशमेंट हो सकती है, लेकिन ये उसकी ड्यूटी है।
ठीक है जी, ये इसमें था, आपको पता होना चाहिए। अगर और भी इसमें से कोई क्वेरी है तो आप मुझे पूछ सकते हो। और इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम जो शुरू करेंगे, जो ओल्ड एजुकेशन है वो शुरू करेंगे, जैसे एंशिएंट हायर एजुकेशन कैसे रही है इंडिया में, उसको तीन, तीन पार्ट में, बेसिकली चार पार्ट में बांट के डिवाइड करेंगे। एक तो जो सिंधु घाटी के टाइम पे, फिर जो आर्यन लोग आए भी उनके, उनके हिसाब से, फिर बुद्धिज़्म के हिसाब से, जैनिज्म के हिसाब से, फिर उस हिसाब से हम एक एक करके देखेंगे। Thanks, have a nice day.